Hello everyone, welcome to Unacademy platform. So there is a news coming up, Doomsday Clock. Okay, Doomsday Clock क्या है, क्योंकि अभी कल एक न्यूज़ निकाला था कि what is doomsday and doomsday में होता क्या है। तो doomsday is all about Einstein, जो है अल्बर्ट आइंस्टीन, उन्होंने एक clock बनाया था। तो ये सब चीज़ों के बारे में पढ़ना पड़ेगा एक बार अच्छे से। और ये, ये जो वीडियो है उसके एंड में आपको एक बहुत अच्छे से एक स्टोरी बताऊंगा कि how human civilization is wrapping up its own grave, है ना, वो डिग देयर ओन ग्रेव वाली जो कहानी होती है ना कि अपना गड्ढा खुद ही खोदना वाला। तो अभी जो ह्यूमन सिविलाइजेशन वो अपना गड्ढा खुद ही खोद रही है। इसी तरीके से डूम्सडे भी हमें उसी चीज़ के बारे में अलर्ट करता है। किस तरीके से ये हमें अलर्ट कर रहा है, क्या क्या इसमें होता है, क्या इंक्लूड कर रहे हैं, क्या डिलीट करते हैं, तो इन सब चीज़ों में हमें पढ़ना होगा। Before this, I would like to introduce Unacademy platform. Unacademy is India's largest education platform, providing education to lakhs of students, in which you will going to get daily live classes, live tests and quiz, unlimited access to the classes and structure course. You can download this app from Google Play Store and Apple Play Store. यहाँ पे मेरे बारे में वर्णन किया गया है। इसके बाद 100 प्लस टॉप Educators मिलते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस प्लान मिलता है, प्लस एंड आइकॉनिक। बस ये याद रखना है आप लोगों के लिए कि TJLIV जब आप कोड अप्लाई करते हैं TJLIV, तो आप 10% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं और ये आपके लिए 44,550 रुपये का पड़ता है। इसी तरीके से आइकॉनिक प्लान, वहाँ पे भी TJLIV और यहाँ पे ऑप्शनल Subscription प्लान है, आप ये कोड अप्लाई करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है। Unacademy summit is going on, summit में आपके लिए ये सारे स्पीकर्स मिलते हैं। इसके बाद कॉम्बैट होता है, कॉम्बैट में आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें मिलती हैं, रैंकिंग के बेसिस पे आपको नंबर्स मिलते हैं, प्राइजेस मिलते हैं। Unacademy का नया कोर्स एक फर-, एक फरवरी से लॉन्च किया है, यानी आज से, और 6 फरवरी से भी आपके लिए वीकेंड बैचेस शुरू किए गए हैं। Unacademy प्लस एंड आइकॉनिक अगर आप कंबाइन लेते हैं तो that will cost 88,000 rupees something. And आपके लिए यहाँ पे अगर आप प्लस का प्लान लेते हैं जीएस प्लस ऑप्शनल, तो यहाँ पे बस आपको कोड अप्लाई क्या करना है, तो you have to apply code that is TJLIV, and at the last Unacademy price will going to hike soon, तो go and purchase this. Okay, now what is doomsday? तो एक्चुअली में जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो है, ठीक है, शिकागो की जो यूनिवर्सिटी है उसमें अल्बर्ट आइंस्टीन और उनके जो स्टूडेंट्स हैं, अल्बर्ट आइंस्टीन एंड जो उनके स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने एक clock बनाया, ठीक है, 1945 में। एंड वो clock में क्या बताया गया है यूजली, तो clock में वो बताना चाह रहे हैं कि कैटेस्ट्रॉफ्स, कैटेस्ट्रॉफ्स मतलब क्या होते हैं, जो एक we can say wipe out करने की जो टाइम होता है, ठीक है, तो वो हम उससे कितने पास हैं और क्या-क्या रीज़न है जिस कारण से ह्यूमन सिविलाइजेशन है वो कैटेस्ट्रॉफ के करीब है, ठीक है। अब वो कैटेस्ट्रॉफ में आप कह सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आता है, ठीक है, हम कह सकते हैं कोरोना वायरस पेंडेमिक आ सकता है, देन न्यूक्लियर वेपन का जो होता है यूज़ उस तरीके से। तो यूजली ये जो clock है वो हमें बता रही है कि हम लोगों के यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स हो रही है सोसाइटी में, वो सोसाइटी में प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं और उन प्रॉब्लम्स के कारण ह्यूमन सिविलाइजेशन पे कितना इम्पैक्ट पड़ सकता है, ठीक है। तो ये 1945 में ये clock बनाया गया था जिसका नाम है बुलेटिन ऑफ एटॉमिक साइंटिस्ट, और हर साल ये clock जो है वो bulletin science and security board ये कंसल्ट करके अपने बोर्ड ऑफ स्पॉन्सर्स के साथ, और बोर्ड ऑफ स्पॉन्सर्स में देखो ये छोटी मोटी clock तो है नहीं, क्योंकि इसमें नोबल जो लॉरेट्स होते हैं वो सब इसमें इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। तो नोबेल लॉरेट्स में आपके लिए 13 नोबेल लॉरेट्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। तो ये सारे लोगों ने ये clock को बनाया है। एंड बेसिकली ये जो clock है ये मेटाफोर प्रोवाइड करता है कि हम कितने क्लोज हैं ह्यूमैनिटी को खत्म करने से, ह्यूमैनिटी एंडिंग कैटेस्ट्रॉफ से, ठीक है। अब ये clock मैंने एक आपके लिए बनाया गया है एक छोटा सा, तो ये मिडनाइट clock है, तो इसमें ये वर्ड यूज किया गया है 100 सेकेंड फ्रॉम मिडनाइट। तो 2000 से, जब से 2000 से, सन 2000 से एक clock सेटलर्स हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये रिस्क ऑफ क्लाइमेट चेंज को फैक्टरिंग करने में करीब आ रहे हैं। And more recently threat of disruptive technologies के कारण भी एक रीजन बताते हैं कि हमारी जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है वो खत्म हो सकती है। आपने देखा होगा एक सोफिया करके एक सऊदी अरेबिया का एक रोबोट है, पहला ह्यूमनॉइड रोबोट है जो वहाँ पे एक सोफिया करके बनाया गया है, ठीक है। तो एक ये महिला है जो रिप्रेजेंट करती हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रोबोट चलने के लिए, and she is not the only one. हमारे यहाँ पे अलेक्सी करके एक है, अलेक्सी एक ये ई वाई एल एक्स ये वाला, तो ये टाटा ने एक बनाया गया है, ठीक है। इसी तरीके से हमारे इंडिया में भी कई सारे रोबोट्स बन रहे हैं। तो robot signifies what? Robot signifies कि आने वाला जो समय है वो हमारे यहाँ पे एक ऐसा समय होने वाला है जो ह्यूमन को जो है वो एक ओवरकम कर लेगा। और वो एक, जैसे आपने एक रोबोट मूवी देखी होगी रजनीकांत की जिसमें ऐश्वर्या राय भी थी, तो वो रोबोट मूवीज हैं, उसके बाद सेकंड पार्ट आया उस मूवी का। तो व्हाट इट सिग्निफाइज कि वो बर्ड्स हैं, वो बर्ड्स में आपके लिए वो मोबाइल टावर के कारण बर्ड्स मर रही हैं, वो सेकंड पार्ट में आपने देखा होगा। फर्स्ट पार्ट में देखा था कि ह्यूमन सिविलाइजेशन के बाद भी ह्यूमन अगर आप रोबोट में वो हार्ट जैसी कोई चीज़ डाल देंगे जिसमें फीलिंग्स आ जाएंगी, that feeling can occupy human civilization. तो इसी तरीके से ये भी यहीं पे बता रहे हैं। तो ये बताना एक इंडिकेशन है कि आप लोग समझना होगा साइंटिस्ट हैं या दुनिया के लिए कि ये जो दुनिया बन रही है वो दुनिया में हमें किस तरीके से एग्जिस्टेंट करना है। आप एलन मस्क हैं, एलन मस्क को अगर आप देखेंगे तो he wants to civilize Mars, है ना, तो he wants to occupy Mars, he wants to live there, और वो ह्यूमन सेटलमेंट को वहाँ पहुँचाना चाहते हैं। एंड उनके अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे तो Tesla, Tesla is providing some kind of relief to the nature, है ना, some kind of relief to the nature by having we can say जो कार है वो इलेक्ट्रिक कार से है ना, तो वो कार इलेक्ट्रिक है, उन कारों को आप डीजल पेट्रोल से नहीं चला रहे हैं, आप फॉसिल फ्यूल की बर्बादी नहीं कर रहे हैं, जिससे कि हमारा जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है वो प्रोटेक्ट होकर चल रहा है। तो clock was originally to seven minutes to midnight and has since moved close और further away from the D date twelve o'clock position. मतलब ये जो 12 बजे की पोजीशन है उनको 7 मिनट पीछे या फिर आगे होने से वो इंडिकेट करता है कि फारदेस्ट जो है अभी तक 17 मिनट तक ये clock जा चुकी है, और ये clock जितने दूर जाएगी उतना ही शो करता है कि हमारा जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है वो कंटिन्यूसली वाइप्ड आउट हो सकता है। एंड लास्ट टाइम 1991 में जब कोल्ड वॉर खत्म हुआ था तो ये 17 मिनट आगे थी, ठीक है। Now why is the clock set 100 second from midnight, what is the reason behind this? तो देखो 100 सेकंड टू मिडनाइट का मतलब होता है कि हम एक्सप्रेस कर रहे हैं कि कितने हम क्लोज हैं कैटास्ट्रोफ से इन सेकंड्स में एंड नॉट इन आवर्स। मतलब we are close to catastrophe in second, मतलब हम सेकंड्स दूर हैं, ना कि हम आवर्स दूर हैं या फिर मिनट्स दूर हैं। And it is closest to doomsday and we have ever been in the history of doomsday clock. Doomsday का मतलब ही क्या होता है? कयामत। And we now face a true emergency, absolutely unacceptable state of world affairs, जो कि कोई भी मार्जिन ऑफ एरर अगर हमने किया या फर्दर डिले किया, then we can lose our human civilization. And this is true, this is true in the real sense आज भी। एंड डूम्सडे जो clock है वो 100 सेकेंड टू मिडनाइट है, as closest to midnight as ever, मतलब जितना होना चाहिए था क्लोज उतना, मतलब जितने पास आएंगे उतना ही ज़्यादा कैटेस्ट्रॉफ होगा, जितना पास आएंगे उतना ही कैटेस्ट्रॉफ होगा, और जितना पास आना है वो ही लूज करेगा फेथ। तो in the other hand now Bronson, Bronson क्या बोलते हैं कि ये जो clock है ये इंडिकेट करता है कि ह्यूमन सिविलाइजेशन, मतलब लोगों का लैक ऑफ फेथ होना साइंस पे और overall lack of preparedness for the corona virus pandemic, मतलब एक पेंडेमिक कोरोना वायरस वो भी एक बहुत बड़ा रीजन रहा, क्योंकि लास्ट ईयर जब भी हमने देखा तो 100 second from 2 minutes to midnight and what was being seen as a pessimistic push. And one of the major reason जो है बुलेटिन का, साइंटिफिक साइंटिस्ट का doomsday to 100 second to midnight this year was due to destabilizing impact of the coronavirus pandemic. And the pandemic relieved that how unprepared and unwilling countries and international systems are to handle global emergency properly. तो किस तरीके से हम ग्लोबल इमरजेंसी को प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, क्या क्या रीजंस हैं, वो सब जानना यहाँ पे ज़रूरी होता है। आपने अगर देखा होगा कि कोरोना वायरस है, ठीक है, कोरोना वायरस को अगर वुहान से कंट्रोल कर लिया होता तो क्या हम इतना स्प्रेड कर पाते? नहीं कर पाते। क्या अगर यूके का जो नया स्ट्रेन था अगर हम उसको ऑक्यूपाई मतलब कंटेन कर पाते, कंटामिनेट कर पाते तो हम कर हो सकता था। बट ह्यूमनली सबको साथ में आना है, सोसाइटी को साथ में लेकर चलना है, टेस्ला जैसे एलोन मस्क, स्पेस एक्स, ये सब चीज़ों को ध्यान देना है जिससे कि हमारा जो एनवायरमेंटल कंटामिनेशन है वो ना हो। सोसाइटी में खुद ही ह्यूमनॉइड, आजकल सोसाइटी जो स्लीपर सेल जिसे हम बोलते हैं, स्लीपर सेल क्यों बनते हैं? स्लीपर सेल कौन होते हैं? स्लीपर सेल मतलब सुसाइड बॉम्बर्स होते हैं, है ना। वो क्यों बनते हैं? क्यों? क्योंकि उनका सोसाइटी में जो भरोसा है वो उठता जा रहा है। एक इंसान दूसरे इंसान को सिर्फ फायदे की नज़र से देख रहा है, अगर वो फायदे की नज़र से देखना बंद करेगा तभी जाके कोई बात बनेगी। और ये जो स्लीपर सेल है या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जिसमें ह्यूमन ह्यूमनॉइड रोबोट्स बनते जा रहे हैं, वो ऑलरेडी मैकेनाइज तरीके से, जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था तब भी क्या हुआ था, एकदम से आपने बिल्कुल लेबर का काम हटा दिया और मशीन्स को लेकर आ गए। इधर पे अभी जैसे जैसे लोग आए हैं, अपने आईटी सेक्टर बूम कर रहा है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज बूम कर रहे हैं, अभी हम ह्यूमनॉइड को लेके आ रहे हैं। तो ह्यूमनॉइड को लेकर आना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ाना, ये बहुत ही बड़ा एक नेगेटिव संकेत होता है।
I am not against science, I am not against anyone, but I am saying कि आपको अगर सस्टेनेबल ग्रोथ नहीं करोगे, सस्टेनेबल ग्रोथ अगर नहीं होगी इंडिया में या दुनिया में, तो फिर हम लोग यही होकर और एट द एंड जो डूम्सडे की बातें हैं वो सच हो जाएंगी। तो thank you so much for listening this topic. I will bring more topic related to this at the end. TJLIV is my code, you can avail 10% discount, and Tarkeshwar Jain PSI is my Telegram channel. Please like, share and subscribe करते रहो। ये जो इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं ये हमारे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं ये कोई मजाक नहीं पढ़ा रहा हूँ, कुछ नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये मेंस के टॉपिक में आप जब एथिक्स का पेपर लिखते हैं आपको अप्लाई कर सकते हैं ये टॉपिक्स में, ठीक है। आप जब अपना गवर्नेंस का पेपर लिखते हैं तब आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जब आप सोसाइटी का पेपर लिखते हैं आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, आप जब इंटरनल सिक्योरिटीज़ की बात करते हैं, आप न्यूक्लियर, अ, प्लोरिफरेशन की बात करते हैं, तब आप इस टॉपिक को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो थैंक यू सो मच।